देश में कोरोना की रफ्तार अब धीरे-धीरे कम होती दिख रही है आज फिर कोरोना संक्रमन के 3,00,000 से भी कम मामले सामने आये हैं स्वास्त मंत्राले ने बताया कि देश में आज कोरोना के 2,86,384 नए मामले सामने आये हैं इस दोरान 573 लोगों की जान चली गई है वही 3,6,357 मरीज ठीक भी हुए हैं अगर एक्टिब मरीजों की बात करे तो अभी एक्टिब मरीजों की संख्या 22,242 है वही संक्रमन से बचाओ के लिए वैक्सिनेशन का काम भी तेजी से किया जा रहा है और अब तक 164 करोर खुराक दी जा चुकी है एक आकलन के अनुसार साढ़े 93 करोर लोगों को पहली खुराक जबकि साढ़े 79 करोर को दूसरी खुराक दी जा चुकी है वही 92,00,00,00 से जादा लोगों को अब तक प्रिकासन डोज लग चुका है तो ये थी आज के कोरोना की अपडेट ऐसे ही ख़बरों में बने रहने के लिए आप मोबाइल नियोस 24 को अभी सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब बटन के साथ लगे, नोटिफिकेशन बेल को अब दबा दे, वीडियो को लाइक और ज़्यादा ज़्यादा सेयर करें ताकि देश वाद दुनिया की तमाम ख़बरों से आप और आपके जानने वाले रह सके अपडेट